जय हिंद। ऑडियो वीडियो क्लियर जा रही है तो यस लिखना है सर। आज हम लोग 30 अगस्त में जितने क्वेश्चन आए हैं मेरे पास, मतलब ऑल शिफ्ट के, वो सब क्वेश्चन को डिस्कशन करेंगे। पिछले क्लास में हम लोग 29 तारीख वाले देखे थे, आज 30 तारीख वाले देखिए। तो पहला सवाल यहाँ है सर जी, लीनियर इक्वेशन है। करा two x plus ten y plus three बराबर zero, four x plus k y minus one बराबर जीरो, जीरो। नो सॉल्यूशन का मतलब कि कोई हल नहीं। तो लीनियर इक्वेशन आपको पता होगा कि ये जो लीनियर इक्वेशन है, ए वन एक्स प्लस का बी वन वाई प्लस का सी वन बराबर जीरो, दूसरा equation a two x plus b two y, a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो। यहाँ से पहला कंडीशन होता है कि ए वन बटे a two does not is equal to b one बटे बी टू, तो दोनों रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेदित कर देंगे। ये प्रतिच्छेदित रेखाएं होंगे। कैसा रेखा होंगे सर? इंटरसेक्टिंग लाइन, प्रतिच्छेदित रेखा, प्रतिच्छेदित रेखा। और जब does not is equal to होगा तो इसका केवल एक हल होगा, केवल एक हल, यूनिक सॉल्यूशन, केवल एक हल, यूनिक सॉल्यूशन, अद्वितीय हल। और दूसरा कंडीशन है आपको कि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे b two does not is equal to c one बटे सी टू, तो इसका कोई हल नहीं, कोई हल नहीं, नो सॉल्यूशन। कब? जब दोनों रेखा समांतर होंगे तब, समांतर, समांतर रेखा। तीसरा है कि यदि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू, अगर तीनों बराबर हो गया तब अनंत हल और रेखा एक दूसरे पर ओवरलैप कर जाएंगे। अनंत हल, कैसा हल सर जी? अनंत हल, अनंत हल और एक दूसरे पर रेखा क्या हो जाएगा? ओवरलैप कर जाएगा सर, ओवरलैप। और ये रेखा को कौन सा रेखा कहेंगे? संपाती रेखा, संपाती, कोइंसिडेंट लाइन। तो यही है नो सॉल्यूशन का मतलब। एक दूसरा वाला कंडीशन के वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे b two does not is equal to c one बटे सी टू, तो सी वन बटा सी टू तो बराबर होगा नहीं, यही दोनों ए वन ए टू और बी वन बी टू से चलेगा। ए वन बटे ए टू का मतलब दो बटे चार बराबर बी वन बटे बी टू का मतलब दस बटे के, के का मान हमें निकालना है, दो से कट गया, के बराबर आ गया बीस, के बराबर बीस पर इनका कोई हल नहीं, नो सॉल्यूशन होगा, नो सॉल्यूशन। तो ये सब कंडीशन क्लियर रखना है सर लीनियर इक्वेशन का।
एमपी दे रखा है, डिस्काउंट दे रखा है, एसपी निकालना है, तो दूसरा डिस्काउंट एक्स का मान निकालना है। तीन डिस्काउंट दे रखा है लगातार, तो आप कहेगा पहला डिस्काउंट पाँच प्रतिशत है, मतलब सौ से कितना हो गया सर जी पंचानवे, सौ से पंचानवे। दूसरा डिस्काउंट दस प्रतिशत है तो सौ से कितना हो गया नब्बे। और तीसरा डिस्काउंट का हम बताए थे कि तीसरा डिस्काउंट का, तीसरा डिस्काउंट आप उसे मल्टीप्लाइंग फैक्टर या स्केलिंग फैक्टर रेशियो में ए अनुपात बी निकालिएगा। अब ए अंठावन सौ हो गया और छूट दे अंठावन हजार और छूट देने के बाद कितना हो रहा है कहिएगा बयालीस हजार, बयालीस हजार, बयालीस हजार। ये रेशियो आ गया, कट गया यहाँ से आपको। और कहीं कटने वाला है सर जी तो कटने वाला है तो काट देंगे सर। उन्नीस बीस पंचे सौ, उन्नीस पंचे का पंचानवे, जीरो से जीरो कट गया। और कटेगा क्रॉस गुना कर किया जाता है, ऐसा नहीं कि डायरेक्ट लिखेंगे। और कहीं कटने वाला है कहिएगा ये उनतीस दूना अंठावन कट गया सर, इक्कीस दूना कितना हो गया बयालीस, इक्कीस दूना बयालीस। अब नहीं, ये क्रॉस गुना, पहले क्रॉस ए अनुपात बी का जब मान निकालिएगा तो क्रॉस लिखेंगे सर, गुना करके क्रॉस लिखेंगे, ए वाले पूरा ए साइड गुना हो जाएगा, पूरा का पूरा ए साइड। कहिएगा उनतीस गुना का उन्नीस और गुना का कितना बचा, कुछ बचा है नौ बचा हुआ है, उनतीस उन्नीस और नौ, और बी वाले पूरा इधर क्रॉस गुना हो जाएगा, ये है इक्कीस गुना का बीस गुना का दस, ये है। और कटने वाला है कहिएगा तीन से कट गया सात बार में, तीन से कट गया तीन बार में, सात से कट गया तीन बार में, और नहीं कटेगा सर। उनतीस गुना संतावन और ये हो गया आपको सात दूना चौदह, चौदह, चौदह सौ, चौदह सौ, चौदह सौ, उनतीस गुना संतावन और चौदह सौ है, तो उनतीस में संतावन, ए, ए और बी कितना डिस्काउंट है यहाँ से निकलेगा। तो क्रॉस गुना, क्रॉस क्यों करते हैं क्योंकि सब ये ऊपर में लिखेंगे, सौ गुना सौ गुना ए हो जाएगा और ये नीचे में आ जाएगा आपको कहिएगा पंचानवे गुना नब्बे गुना बी और बराबर में कितना हो गया उनतीस बटे इक्कीस। इसीलिए बी वाले पार्ट उनतीस में चला गया, बी उनतीस आ गया बी में, गड़बड़ हो गया क्या कहीं गुना, बी में आया ना, बी में आया उनतीस बटे इक्कीस, उनतीस ऊपर है और बटा में क्या है सर जी इक्कीस है, बटा में इक्कीस है, कटने वाला है बी के साथ, रेशियो उल्टा हो जाएगा, रेशियो हो गया आपको उनतीस ए में, जब दो संख्याएं बराबर रेशियो अपोजिट हो जाता है तो ये सब आ जाएगा नीचे और ये सब चला जाएगा ऊपर ए और बी। यहाँ से गुना करके मान निकालिए, क्विकली जल्दी निकालिए तो आप लोग आंसर आप लोग देते नहीं हैं जी।
आंसर दीजिए, आंसर। आंसर दीजिए। दिए आंसर। उनतीस गुना संतावन, उनतीस में संतावन से गुना करिए, कितना आ गया सर जी? सोलह सौ तिरपन। और ये कितना हो गया कहिएगा चौदह सौ, चौदह सौ। तो कितना छूट दिया गया कहिएगा दो सौ तिरपन छूट दिए। किस पर दिए? सोलह सौ तिरपन पर। प्रतिशत में लाएंगे सौ से गुना कर दीजिए, सौ से गुना कर दीजिए, प्रतिशत में लाएंगे तो सौ से गुना कर दीजिए। देख लीजिएगा एक बार कैलकुलेशन कहीं गड़बड़ नहीं होना। पाँच प्रतिशत मतलब सौ से पंचानवे, दस प्रतिशत का मतलब सौ से नौ, सौ से नब्बे, और तीसरा छूट कितना दिया पता नहीं है, कहिएगा ए से बी। ये पहले अंठावन हजार था, अब बयालीस हजार हो गया। सोलह सौ तिरपन से चौदह सौ, दो सौ तिरपन बटे सोलह सौ तिरपन गुना का सौ, क्योंकि सोलह सौ तिरपन से चौदह सौ हो गया तो दो सौ तिरपन का छूट, सोलह सौ तिरपन गुना सौ, देखिए तो लगभग पंद्रह प्रतिशत आ रहा है, पंद्रह प्रतिशत पूरा पूरी एग्जैक्ट लगता है नहीं कट रहा है, लगभग पंद्रह प्रतिशत। तो कैलकुलेशन चेक कर लेना, मतलब मेथड यही है, मेथड को आराम से याद रखना है सर। ये चौरासी, एक सौ पाँच, एक सौ चालीस का एलसीएम, ये सब एलसीएम आप निकाल करके कमेंट में लिखिएगा। एलसीएम निकालने नहीं जा रहे हैं सर, आप लोग का एलसीएम निकालना है। ये है ए गुना ए मतलब ये ए स्क्वायर और माइनस का बी स्क्वायर है और नीचे ए प्लस बी है। तो आप कहिएगा A square minus B square sir एक बार योग A plus B into A minus B और एक बार अंतर एक बार योग दिए, ए प्लस बी से ए प्लस बी कट गया, बचेगा ए माइनस बी। और ए के स्थान पर टू पॉइंट नाइन सेवन है और बी के स्थान पर वो वन पॉइंट नाइन सेवन है, तो टू पॉइंट नाइन सेवन में वो वन पॉइंट नाइन सेवन चला गया तो कितना बच गया, एक बच गया। कितना बचा सर जी, एक बचा। अगला नंबर सवाल पर आ जाइए, पांच नंबर पर। पांच नंबर सवाल है कि किसी भी त्रिभुज के तीनों माध्यिकाएं, किसी भी त्रिभुज में तीनों माध्यिका एक साथ मिलती है, अतः मिलने पर जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, जो कटान बिंदु है, उस केंद्र को कौन सा केंद्र कहते हैं? तो आप कहिएगा कि सर माध्यिका के द्वारा जो केंद्र निर्माण होता है उसे केंद्रक भी कह सकते हैं, हिंदी में इसे मध्य केंद्र भी बोल सकते हैं, मध्य केंद्र, या इसे गुरुत्व केंद्र भी कह सकते हैं। कौन सा केंद्र सर जी? गुरुत्व केंद्र।
गुरुत्व केंद्र कह सकते हैं, गुरुत्व केंद्र। इंग्लिश में इसे कहते हैं सेंट्रॉइड। सेंट्रॉइड माध्यिका के द्वारा बनाए गए केंद्र को कहते हैं गुरुत्व केंद्र, मध्य केंद्र या केंद्रक, सेंट्रॉइड। इसे जी से सूचित करते हैं। एंगल बाई सेक्टर, कोण अर्धक से जो निर्माण होता है एंगल बाई सेक्टर से, उसे इन सेंटर, अंतः केंद्र, अंतः केंद्र। एंगल बाई सेक्टर से कौन सा केंद्र? अंतः। और पर, भुजा के परपेंडिकुलर, साइड के परपेंडिकुलर बाई सेक्टर से परिकेंद्र, सरकम सेंटर। और एल्टीट्यूड हाइट से बनता है जो लंब केंद्र ऑर्थो सेंटर बनता है, लंब केंद्र ऑर्थो सेंटर। फिर से एक बार समझना है, तीनों माध्यिका मिल गया तो केंद्रक, कोण समद्विभाजक से बना वो अंतः केंद्र इन सेंटर, और भुजा के लंब समद्विभाजक से बना वो हो गया आपको परिकेंद्र सरकम सेंटर, और हाइट से एल्टीट्यूड से जो बना वो हो गया आपको लंब केंद्र। कैसा केंद्र? लंब केंद्र। ये प्रिंसिपल दे रखा है, रेट दे रखा है, समय दे रखा है, सीआई निकालना है। तो पाँच प्रतिशत के दर से दो वर्ष में जो सीआई होगा, एक बार दुगना एक बार स्क्वायर दस दशमलव दो पाँच प्रतिशत, एक ये बारह सौ पचास का निकाल, बारह हजार पाँच सौ का निकाल दीजिए तो कहिएगा बारह हजार पाँच सौ सर, बारह हजार पाँच सौ, बारह हजार पाँच सौ का हम लोग निकालेंगे दस दशमलव दो पाँच प्रतिशत, दस दशमलव दो पाँच प्रतिशत। पॉइंट हटाते ही आ गया सौ, एक सौ आया प्रतिशत वाला, एक सौ आया पॉइंट वाला, कटने वाला है तो काट दीजिए, पच्चीस से कट गया, <coughs> सॉरी पच्चीस से पाँच सौ बार में, पच्चीस से कट गया चार बार में, इस सौ से कितना बार में कट गया? पांच बार में कट गया सर। गुना कर दिए तो ये हो गया सर जी आपको पचास, छप्पन सौ, इक्यावन सौ पच्चीस, इक्यावन सौ पच्चीस आया। इक्यावन सौ पर हमें लगता है कि काटन कर तो बेकार कर दिए, रहने देते तो आसान से पॉइंट बढ़ जाता, लेकिन कोई बात नहीं, अब लिख देते हैं। पच्चीस से गुना किए तब पचम पच्चीस का पाँच, पाँच दूना दस, दस और एक कितना हो गया पचम पच्चीस, दस और दो बारह, हासिल कितना रहा सर जी एक, और ए, एक हो गया इक्यावन सौ पच्चीस में चार से भाग कर दीजिए, चार से भाग करेंगे तो सात चौ अट्ठाईस बचा, सात बार में कहा लगेगा सर, इक्यावन में चार से भाग किए तो सबसे पहले लग गया कितना बार में, एक बार में, एक बार में बचा कितना, कहिएगा कि बच गया सर बारह बार में लगा देते हैं, बारह चौ अड़तालीस, तीन बचा, आठ चौ बत्तीस, और अब लगा एक बार में, और एक बटे चार, बारह सौ इक्यासी दशमलव दो पाँच रुपया, बारह सौ इक्यासी दशमलव दो पाँच। कैलकुलेशन एक बार आप लोग चेक भी करते चलिएगा, और जहाँ कैलकुलेशन गलत रहेगा मन ही मन सुधार कर देना। ये प्रिंसिपल एक हज़ार एस आई दो सौ दो वर्ष का है, रेट निकालना है तो आप कहिएगा दो वर्ष में दो हज़ार रुपया मिलता है सर, तो एक वर्ष में कितना ब्याज मिलेगा, तो कहिएगा एक वर्ष में एक हज़ार रुपया मिलेगा।
एक हजार, क्योंकि साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष समान मिलता है, परंतु चक्रवृद्धि ब्याज प्रत्येक वर्ष समान नहीं मिलता है। क्यों? क्योंकि साधारण ब्याज जितना बार ब्याज लगता है प्रत्येक बार मूलधन पर, परंतु चक्रवृद्धि ब्याज पहला वर्ष का मूलधन पर और दूसरा वर्ष मूलधन और ब्याज अर्थात मिश्रधन पर मिलता है। एक वर्ष के एस आई और एक फर्स्ट ईयर का, फर्स्ट ईयर का एस आई और सी आई का डिफरेंस जीरो होता है, डिफरेंस सेकंड ईयर से लेना स्टार्ट होता है। तो दस हजार, एक हजार रुपया जो है वो दस हजार का कितना प्रतिशत है, तो रेट होता है कि एक वर्ष का ब्याज अपने मूलधन दस हजार का कितना प्रतिशत है, कहिएगा दस प्रतिशत है सर। रेट निकल गया टेन प्रतिशत। ये तो आराम से है, समानुपाती एक्स टू एक्स थ्री एक्स और टू बाई का मान निकालना है, तो हम पहला से मान निकालेंगे तो आप कहेगा कि सर चौंसठ बट्टे एक्स समानुपात का मतलब बराबर एक्स बट्टे कितना हो गया पच्चीस, एक्स स्क्वायर बराबर चौंसठ गुना पच्चीस, तो एक्स का मान आप निकालिएगा तब वर्गमूल कर दीजिएगा चौंसठ गुना पच्चीस, चौंसठ का वर्गमूल आठ और पाँच पच्चीस का वर्गमूल पाँच, एक्स का मान कितना आ गया चालीस, चालीस। इसी तरीका से बाई का मान निकालेंगे तो डायरेक्ट लिख दें बाई स्क्वायर बराबर सोलह गुना एक सौ उनहत्तर, नज़दीक वाले नज़दीक के साथ, दूर वाले दूर के साथ गुना होता है इस तरीके में। तो आप कहेगा कि बाई बराबर चार गुना तेरह आ जाएगा, चार गुना तेरह, तब बाई बराबर कितना हो गया सर बावन, एक्स बराबर चालीस, बाई बराबर बावन, तो चालीस तिया एक सौ बीस और बावन दूना एक सौ कितना हो गया चार, जोड़ दिए तो कितना हो गया सर जी दो सौ, दो सौ चौबीस, दो सौ चौबीस ही ना, दो सौ चौबीस, दो सौ चौबीस। आगे सब गर्दा छोड़ा के आ रहा है स्टूडेंट सर, आप लोग भी गर्दा गर्दा छोड़ा दीजिएगा। करा ये बारह दिन में, बी पंद्रह दिन में, सी आठ दिन में और डी बीस दिन में काम करता है। ये तीन समूह बना दिया कि ए डी, बी सी और ए सी, ये तीन समूह में सबसे पहले कौन करेगा? तो आप जानते हैं कि जिनका क्षमता ज्यादा समय कम, क्षमता समय ज्यादा तो क्षमता कितना लगेगा, समय ज्यादा तो क्षमता कम, उल्टा होता है, क्षमता ज्यादा समय कम और समय कम तो क्षमता क्या हो जाएगा ज्यादा, क्षमता ज्यादा, तो क्षमता ज़्यादा रहेगा समय कम लगेगा, जिनका क्षमता कम रहेगा समय ज़्यादा लगेगा। सबसे पहले एलसीएम निकालिए कि 12 से कटे, 15 से कटे, 8 से कटे, 20 से कटे, तब कहिएगा 120। यहाँ क्षमता 6 आ गया, 15 से कितना बार में, 8 बार में कट गया, 8 बार में, 12 से 20 बार में कटेगा ना। हम भी बहादुर हैं, आप लोग तो बहादुर हैं ही, साथ साथ में pk sir भी बहादुर हैं। 20 बार में कटिया, 8 बार में कटिया, पंद्रह अंठे एक सौ बीस, यहाँ से छः बार में कटा। तो ए प्लस डी, तो कहिएगा कि सर ए का क्षमता 20 है और डी का क्षमता कितना आ गया सर 6, तो इनका क्षमता आ गया, क्षमता इफिशियंसी हम लिख रहे हैं, इफिशियंसी आ गया 26। बी प्लस सी, बी का क्षमता आठ है सर, सी का क्षमता पंद्रह है, तो आठ और पंद्रह कितना हो गया क्षमता तेईस, तेईस। और ए प्लस सी, ए का क्षमता बीस है और सी का क्षमता कितना है सर जी पंद्रह है, ए का क्षमता बीस, सी का क्षमता पंद्रह, तो कितना हो गया सर पैंतीस। जिसका क्षमता ज्यादा उसका समय कम, सबसे कम समय में कौन करेगा? ए और सी। ए और सी सबसे कम समय में, सबसे कम समय में। कोई दिक्कत? जोड़ दिए ए, सबसे कम समय में, भाग देके चेक नहीं करना। जिनका क्षमता ज्यादा समय कम लगेगा और क्षमता कम समय ज्यादा लगेगा। कहता कि सबसे लेट देरी तक, मतलब सबसे कम समय में तो आपको आ गया ए प्लस सी, और सबसे अधिक समय कौन लेगा? तो सबसे अधिक समय कौन लेगा? जिनका क्षमता कम होगा तेईस वाले। यहाँ आ रहा गोला का स्फेयर निकालना है, टोटल सरफेस एरिया दिया है, तो गोला का, गोला मतलब स्फेयर, और रेडियस हमें निकालना है, टोटल सरफेस एरिया दे रखा। स्फेयर का टोटल सरफेस एरिया संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल दिया है और हमें रेडियस निकालना है। तो गोला का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है four pi R square, R square. इसे पूर्णांक को तोड़ेंगे तो कहिएगा सात चौ अट्ठाईस और चार बत्तीस का दो हासिल कितना हो गया तीन, सात दूना चौदह और तीन कितना हो गया सर जी सत्रह हासिल एक, सात और एक आठ, सात दूना चौदह, चौदह, चौदह हजार आठ सौ बहत्तर बटे सात, सात। एक बार कैलकुलेशन देखते रहना है, सब बड़ा बड़ा कैलकुलेशन। चार से चार कट गया, सात से सात कटा है, चार से कटने वाला है क्या? पहले ग्यारह से काट दें, ग्यारह से तो कटेगा, नौ, नौ और दो ग्यारह, सात चार ग्यारह, ये दो से काट दिए ग्यारह बार में, ग्यारह से काट दिए ग्यारह एक बार में लग गया, बाकी बचा कितना सर जी कहिएगा तीन, ग्यारह तिया तैतीस, पचपन दो, दो। अब हम कितना से दो से छोटा छोटा टर्म में काट देते हैं, छः दूना बारह, सात दूना का चौदह हो गया, छः दूना बारह, और चार से हम इसे काट देते हैं कितना बार में, तो कहिएगा कि सर जी चार से कट गया आपको सोलह चौ चौंसठ और सोलह चौ चौंसठ, नौ चौ छत्तीस, एक सौ उनहत्तर बार में। आर स्क्वायर बराबर वो वन सिक्सटी नाइन, तो आर बराबर कितना हो गया सर थर्टी, थर्टीन सेंटीमीटर। सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर, मीटर है तो मीटर में। क्लियर? आगे बढ़ जाएं, कैलकुलेशन चेक कर लेना है सर। अगला नंबर सवाल पर आ जाइए। ये आपको त्रिभुज के तीनों शीर्ष दे रखा है, मतलब क्वेश्चन ऐसा ही है या नहीं कि यही है, तीनों शीर्ष दे रखा है, इनका एरिया दे रखा है आठ स्क्वायर यूनिट, और आपको ये जो बाई कोऑर्डिनेट है ना जो छूटा हुआ है तीसरा शीर्ष पर, इसका मान निकालना है। हम इस तरीके से एरिया निकालने के लिए कहते हैं कि कोई भी बहुभुज है, जहां से मन करे वहां से स्टार्ट कर दीजिए। हमें मन है कि तीन दो से, तो तीन दो, जीरो चार लिख दीजिए, ये हो गया दो और बाई, जिससे आप प्रारंभ किए हैं उसी से आप क्या कर दीजिए, अंतिम कर दीजिए, जिससे शुरुआत किए हैं उसी से अंत करना, एक बार एक्स्ट्रा लिखना। और इनका जो एरिया होता है ना सर, एरिया, ये एरिया हो जाएगा एक बटा दो इंटू मोड, क्रॉस गुना करिए, चार तिया बारह प्लस ये जीरो प्लस बाई हो गया जीरो प्लस दो दूना कितना हो गया सर जी चार। अब अभी घटाएंगे क्रॉस, जीरो में दो से गुना करेंगे तो कहिएगा जीरो, चार दूना कितना हो गया सर जी कहिएगा कि आठ, आठ, और थ्री में बाई से गुना कर दिए तो कितना हो गया three by, three by mod, और एरिया कितना दिया हुआ है कहिएगा आठ, ये दो से गुना हो गया तो आठ दूना सोलह वो साइड हो गया, बारह और चार सोलह, सोलह माइनस का आठ माइनस के थ्री बाई बराबर कितना हो गया सर जी ये सोलह, सोलह हो गया, सोलह कहिएगा यस सर, तो सोलह हो गया तो सोलह से सोलह कट गया, थ्री बाई बराबर कहिएगा माइनस आठ, तो बाई बराबर आ गया आठ बट्टे तीन, बाई बराबर आठ बट्टे तीन, यही बाई का मान निकालना, माइनस आठ बट्टे तीन है, माइनस आठ बट्टे तीन, तो बाई का मान माइनस आठ बट्टे तीन आ गया, माइनस आठ बट्टे तीन। क्लियर? आगे बढ़ जाएं, बढ़ते रहिए इसी तरीके से। सवाल बारह पर एलसीएम एचसीएफ पहली संख्या दूसरी संख्या निकालना ही कोई सवाल है सर, कोई सवाल है? कहिएगा एकदम कोई सवाल नहीं है, क्योंकि पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर एलसीएम गुना एचसीएफ, इक्कीस सौ साठ गुना चार बराबर का साठ गुना का दूसरी संख्या, दूसरी संख्या, ये जीरो से जीरो समाप्त हो गया, ये छः से कट गया छत्तीस बार में, छत्तीस सौ कितना हो गया एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस, वन फोर्टी फोर। अगले नंबर सवाल पर आइए, तेरह, तेरह नंबर सवाल कह रहा है कि माध्य छत्तीस है, वो बहुलक सैंतीस है, मीडियन निकालना, माध्य माध्यिका बहुलक, इसका आंसर करिए। तो इसको फार्मूला बेस्ड हमेशा इस सवाल दे रहा है सर, इसे आराम से कंठस्थ नहीं ओठस याद रखिए। तो आप कहिएगा कि जो मोड बराबर होता है सर, बहुलक मोड बराबर, कहिएगा मोड बराबर थ्री गुना median, three median, three median minus का टू मीन, माइनस का two mean, three median minus two mean. बहुलक कितना दे रखा है कहिएगा सैंतीस बराबर तीन गुना कितना दे रखा है सर जी मीडियन, सब मीडियन तो ही निकालना है ना, तीन गुना एक्स मीडियन निकालना है तो मीडियन हो गया थ्री एम, और माध्य का माध्य दे रखा है कितना सर जी छत्तीस, छत्तीस, ये छत्तीस दूना बहत्तर ऐसा डाके जुट गया, तो कहिएगा सैंतीस प्लस बहत्तर बराबर का सत्ताईस लिख दिए, सैंतीस प्लस बहत्तर, बहत्तर बराबर का three M, three M, M M का जैसा ही हम मान निकालेंगे तो कहिएगा सात दो नौ, सात और तीन दस, सात दो नौ, सात तीन दस, एक सौ नौ बटे तीन, एक सौ नौ बटे तीन। पूर्णांक में देगा तो पूर्णांक में लेके चलाएंगे, मतलब ऐसा ही डाटा था। मीन का मतलब माध्य, मोड का मतलब बहुलक, मीडियन का मतलब माध्यिका, और बहुलक को जेड से सूचित कर सकते हैं। जेड बराबर होता है थ्री एम, जेड बराबर थ्री एम और माइनस का हो गया आपको two x dash, x dash का मतलब माध्य। सक्सेसिव डिस्काउंट दस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, बीस प्रतिशत है। सिंगल डिस्काउंट निकालना है, सिंगल डिस्काउंट तो एक है कि दो बार फॉर्मूला लगाएंगे तो दो, दो बार लगाना पड़ेगा। पहला वाला x plus y minus x y बटे हंड्रेड, एक्स वाई बटे हंड्रेड आ जाएगा, तो एक बार लगाएंगे, फिर आएगा तो दूसरा के साथ लगाएंगे। रेशियो यहाँ आसान पड़ेगा तो हम कहेंगे कि सौ पहले था तो दस छूट दे दिया नब्बे, और पंद्रह था पहले सौ था पंद्रह छूट दे दिया था पचासी, तीसरा में बीस प्रतिशत सौ था तो बीस छूट दे दिया था कितना हो गया सर अस्सी, अस्सी कटेगा। छोटा छोटा टर्म कर दीजिएगा, ये बीस से कट गया पांच बार में, इसे काट दीजिए डायरेक्ट जीरो जीरो और नौ कट गया, ये कट गया आपको कितना बार में सर दो से पांच बार में सत्रह बार में कट गया। ये हो गया च-, पांच अनुपात कितना चार, और कहीं कटने वाला है क्या, ये दो से कट गया दो बार में, ये हो गया आपको कितना सर जी पाँच, और कहीं कटेगा नहीं, पाँच सौ, पाँच सौ अनुपात सत्रह नब्बे एक सौ तिरपन, सॉरी सर एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन में दो से गुना करेंगे, तीन दूना छः और पंद्रह दूना कितना हो गया तीस, तीन सौ छः, पाँच सौ से तीन सौ छः सही गुना है ना, सत्रह में नौ से गुना कर दिए एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन पहले पाँच सौ था अब तीन सौ छः हो गया, तो कितना छूट दिया गया सर कहिएगा एक सौ चौरानवे छूट दिया है किस पर, पाँच सौ पर। प्रतिशत में लाएंगे तो सौ से गुना कर देंगे, दो जीरो से दो जीरो समाप्त, गुना किए तो तीन पंचे पंद्रह, पंद्रह, बाकी बचा कितना सर चौवालीस, आठ पंचे कितना हो गया चालीस, आठ पंचे चालीस दशमलव आठ, अड़तीस दशमलव एट हो गया। कैलकुलेशन एक बार चेक कर लेना है। पहले दस प्रतिशत तो सौ से नब्बे, पंद्रह प्रतिशत सौ से पचास, बीस प्रतिशत सौ से अस्सी, कट गया यहाँ से जीरो से जीरो, आया था पाँच सौ अनु तीन सौ छः, तीन सौ छः, पाँच सौ से तीन सौ छः का मतलब एक सौ कितना रुपया का छूट दिया गया चौरानवे, एक सौ चौरानवे किस पर दिया गया पाँच सौ पर, और पाँच सौ पर दिया गया सौ से गुना टोटल छूट निकल गया, डायरेक्ट टोटल छूट निकला। तो एक बार चेक कर लीजिएगा कैलकुलेशन इस तरीके से। पंद्रह का आंसर, पंद्रह का आंसर किया जाए, इसका आंसर कीजिए पंद्रह का, पंद्रह।
पंद्रह है कि रूट्स रूट्स दिया हुआ है, इक्वेशन निकालना, मूल दिया है तो इक्वेशन निकालना है। और इक्वेशन होता है सर एक्स स्क्वायर माइनस का alpha plus beta into x, alpha plus beta into x और प्लस का अल्फा इंटू बीटा बराबर जीरो। इस समीकरण जब मूल रहेगा तो, और मूलों का योग माइनस बी बाई ए, मूलों का गुणनफल सी बाई ए होता है। तो अल्फा प्लस बीटा का मतलब जोड़ना है, एक्स स्क्वायर दोनों को जोड़ दिए तो आ गया एक एक्स, और दोनों को गुना किए तो माइनस कितना हो गया सर 240, माइनस दो सौ चालीस बराबर जीरो। मूल का मतलब कि एक अल्फा होता है और एक बीटा होता है, दोनों को जोड़े तो एक आ गया, दोनों को गुना किए तो माइनस का 240 आ गया। यहाँ मान निकालना है, प्रिंसिपल दे रखा है, रेट दे रखा है, टाइम दे रखा है, एस आई निकालना है। तो एस आई आप जानते हैं कि एस आई प्रत्येक वर्ष समान मिलता है सर। डायरेक्ट हम लोग एस आई निकालेंगे कि आठ हजार रुपया पर नौ प्रतिशत के दर से कितना वर्षों में, अढ़ाई वर्षों में कितना रुपया मिलेगा, पाँच बटे दो वर्षों में। तो दो सौ, दो सौ से कट गया चार दूना आठ, चालीस बार में, चालीस बार में गुना कर दीजिए तो कहिएगा नौ चौ छत्तीस, या ये आपको हो गया दो सौ दूना नौ, अठारह सौ रुपया। कितना रुपया आ गया, अठारह सौ, अठारह सौ रुपया। कैलकुलेशन चेक करते चलना, ऐसा ना कि आप भी एकदम मारते चले गए यस सर यस सर। अगला नंबर ये देखिए, दो तीन बार हम डिस्कशन करा चुके हैं सर ये सवाल, अभी analysis वाले में ही, और फिर ये दे दिया। इस तरीके के सवाल को आपको परिमेयकरण करने की आवश्यकता है। नीचे प्लस है तो माइनस से, और माइनस रहेगा तो प्लस से परिमेयकरण करेंगे। तो आप कहिएगा कि सर जी माइनस है तो प्लस से परिमेयकरण करिए, ओ वन प्लस कॉस थीटा और ओ वन प्लस कॉस थीटा, ऊपर आ गया ओ वन प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, और नीचे आ गया ओ one minus cos square theta, O one minus cos square theta. अच्छा, O one minus cos square theta को आप लिखिएगा sine square theta, sine square theta, sine square. एक बार पूरा लिख देते हैं, ओ वन प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर और बटे का आ गया साइन स्क्वायर थीटा। रूट से आएगा तो दो पावर है तो सिंगल पावर में ओ वन प्लस कॉस थीटा और बटा का हो गया साइन थीटा। सब भाग देंगे अलग अलग, ओ वन बटा साइन क्या हो जाएगा, कहिएगा कि कॉसेक थीटा हो जाएगा सर, और कॉस बटा साइन क्या हो जाएगा, कहिएगा tan theta, cosec theta plus tan theta, cosec theta plus tan. सब वेलोसिटी दे रखा है पाँच, डिस आप टाइम दे रखा है छत्तीस मिनट, डिस्टेंस निकालना है। डिस्टेंस बराबर होता है वेलोसिटी इंटू टाइम। पाँच किलोमीटर प्रति घंटा छत्तीस मिनट को घंटा में लेके चले आए, बारह पंचे साठ, बारह तिया छत्तीस, तीन किलोमीटर प्रति घंटा।
तीन किलोमीटर प्रति घंटा। ये दे रखा सम ऑफ रूट्स, मूलों का योग निकालना है, तो अल्फा प्लस बीटा होता है माइनस बी बाई ए और अल्फा इंटू बीटा होता है C by A, C by A, C by A. और समीकरण इक्वेशन अगर निकालना है तो इक्वेशन होता है x square sum of roots into x plus का product of roots is equal to zero. इस सम ऑफ रूट्स है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है, तो मूलों का योग सम ऑफ रूट्स निकालना है, माइनस बी तो माइनस माइनस प्लस हो गया टू रूट फाइव बटे का कितना हो गया sir root two, root two, तो ऊपर एक कट गया रूट टू से रूट टू बार में, तो आप कहिएगा रूट टेन, रूट टेन कह सकते हैं, रूट टेन। आगे बढ़ जाएं, कहीं गड़बड़ हो गया क्या? तो कॉट टेन कर दिए, ओ वन बटा साइन कॉसेक और कॉस बटा sine cot, cot cot theta, sine बटा कॉस टेन होता, कॉस बटा साइन है, तो ये सब थोड़ा सा इग्नोर करके चलते रहना। आगे बढ़ जाएं, इसका आंसर करिए बीस, बीस का आंसर। बनाए इस सवाल को, बनाते भी रहिए। करा ए प्लस बी सत्ताईस है, दो संख्या का योग सत्ताईस, पहला संख्या का पांच गुना दूसरी संख्या के चार गुने के बराबर है, तो छोटी संख्या निकालना है, स्मॉलेस्ट नंबर। आप जानते हैं कि जब दो संख्या बराबर होता है सर तो रेशियो क्या हो जाता है, इंटरचेंज। ए और बी का जो रेशियो हो गया चार अनुपात कितना हो गया पांच, चार अनुपात पांच, दोनों का योग कहिएगा अनुपात में नौ, नौ बराबर सत्ताईस, तो एक बराबर कितना हो गया तीन, छोटा संख्या अनुपात में चार है, चार बराबर बारह, एक बराबर तीन तो चार बराबर बारह, छोटा संख्या निकालना था। ए माइनस बी मतलब दो व्यक्ति है जिनके एज में डिफरेंस कितना है छः साल और दोनों का योग कितना है छब्बीस साल, तब बी का मान निकालना है कि बी का मान क्या होगा, बी का मान निकालना है। तो ए प्लस बी इसका योग दे रखा है छब्बीस और ए माइनस बी दे रखा है कितना छः, और बी का मान निकालना है तो घटा के आधा कर दीजिए ना सर, बीस का आधा दस वर्ष, दस वर्ष। कितना हो गया कहिएगा दस वर्ष, दस वर्ष। अगला नंबर सवाल पर आ जाइए। अगला नंबर सवाल ये आ जाइए बाईस पर। कह रहा है कि एलसीएम एचसीएफ साठ और चार है, ए प्लस बी बाईस है, ए माइनस बी निकालना है, गुणनफल योग दे रखा है बत्तीस। आप जानते हैं कि सर जी जब भी संख्या एचसीएफ का मल्टीपल है, एचसीएफ दिया है तो संख्या एचसीएफ का मल्टीपल होगा, पहली संख्या हो जाएगा चार एक्स और दूसरी संख्या हो जाएगा चार बाई। योग करेंगे तो आप कहिएगा कि चार एक्स प्लस चार बाई बराबर कितना दे रखा है बत्तीस, तो एक्स प्लस बाई बराबर कितना हो जाएगा आठ। और एलसीएम पहला संख्या गुना दूसरा संख्या, पहला संख्या गुना दूसरा संख्या, फर्स्ट नंबर गुना सेकंड नंबर बराबर एलसीएम गुना क्या होता है एचसीएफ, एलसीएम गुना एचसीएफ। और एलसीएम कितना दे रखा है कहिएगा साठ, एचसीएफ कितना दे रखा है चार, तक चार से चार कटिया और एक कटिया पंद्रह बार में एक्स गुना बाई आ गया सर जी, एक्स गुना बाई पंद्रह। अच्छा आप अब यहाँ से सोच सकते हैं कि एक्स और बाई का कौन सा हम मान रखेंगे कि जोड़ेंगे तो आठ गुना करेंगे तो पंद्रह, तो कहिएगा कि सर पाँच और तीन, दोनों का डिफरेंस हमें निकालना है, फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर दोनों का डिफरेंस निकालना है। तो अनुपात में डिफरेंस कितना आ गया पाँच और तीन का अंतर दो, एचसीएफ कितना है कहिएगा चार, चार के मल्टीपल में आठ आ गया, आठ आया। अगला नंबर सवाल, एन का किसी संख्या में इकतीस से भाग दे रहे हैं तो सोलह शेषफल बच रहा है और संख्या के दुगुने में भाग करेंगे, तो संख्या को दुगुना करेगा तो शेषफल को दुगुना करिए, संख्या को स्क्वायर करेगा तो शेषफल को, जो प्रक्रिया संख्या में होती है सेम प्रक्रिया हम लोग शेषफल में करेंगे। संख्या का दुगुना तो शेषफल का दुगुना, सोलह दूना बत्तीस और बत्तीस में अब इकतीस से भाग करिए, शेष आ गया कितना सर जी एक, एक आ गया। अगला नंबर सवाल यह है आपको किससे कहिएगा कि ये सर जी आपको रेकरिंग का जोड़ दिया है, तो कहिएगा सात प्लस का चार बटे नौ, इसे सोल्व करेंगे तो तीन प्लस सात बटे नौ और इसे सोल्व करेंगे तो माइनस दो माइनस पाँच बटे नौ, पाँच बटे नौ। जितना संख्या पर रेकरिंग होता है उतना ही नौ देते हैं। पहले जोड़ दीजिए एक साथ, सात और तीन दस, दस में से दो गया आठ और चार एलसीएम आ गया कितना सर जी कहिएगा नौ, चार प्लस सात माइनस का पाँच, ये आठ प्लस चार तीन सात, सात में से पाँच गया तो कहिएगा दो बटे नौ, दो बटे नौ, माइनस था इसीलिए माइनस से गुना हो गया दो बटे नौ। अगर इसे पूर्णांक में लिखिएगा तो आठ पूर्णांक दो बटे नौ, या रेकरिंग में लिखिएगा तो जब बटा में नौ है तो वही रेकरिंग हो गया आठ दशमलव दो पर रेकरिंग। जितना संख्या पर, जिस संख्या पर रेकरिंग है उस पर कितना देंगे सर जी उतना नौ, दो अंक पर रेकरिंग तो दो बार नौ, जिस पर रेकरिंग नहीं है उतना जीरो देंगे, लेकिन दशमलव के बाद वाले को काउंट करना।
पहले जीरो रहेगा तो क्या दिक्कत है सर? अगर पहले जीरो है तो जीरो प्लस पाँच सौ संतावन बटे निन्यानवे, जीरो एक ऐसी संख्या है कि जोड़िए या घटाइए कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, संतावन बटा निन्यानवे हो गया। कटेगा काट देंगे, नहीं कटेगा आंसर करेंगे। अभी तीन से ऊपर नीचे कट रहा है। ये कह रहा है कि किसी संख्या में एक रो में बैठाया गया और एक कॉलम में बैठाया गया, एक रो और एक कॉलम। अच्छा, रो और कॉलम का मतलब कि जितने आपको रो में बैठाया गया व्यक्ति उतना ही कॉलम में। तो रो और कॉलम जब दोनों बराबर है और दोनों को गुना करके संख्या है इक्कीस हजार पच्चीस, तब इसको पूछा गया कि कितने रो हैं और कितने कॉलम हैं। मतलब इस तरीके के सवाल आए हैं कि जितने रो उतना ही कॉलम। अच्छा, जितना रो उतना कॉलम का मतलब कि आपको x अगर रो मानिएगा और x ही कॉलम, तो टोटल संख्या हो गया x गुना x। x कतार और x व्यक्ति है तो टोटल x और x गुना x, x square, x square बराबर इक्कीस हजार पच्चीस है। वर्गमूल निकालने के लिए लास्ट के दो डिजिट से चलना है। लास्ट का दो डिजिट पच्चीस है तो कहिएगा पांच आएगा तब होगा सर पांच। और बचा कौन? दो सौ, दो सौ दस किसके नजदीक में है, ज्यादा नहीं लेना है, बराबर हो जाएगा चलेगा, उसके नजदीक में। कहिएगा पंद्रह के स्क्वायर दो सौ पच्चीस ज्यादा हो गया, चौदह के ले लीजिए, एक सौ पैंतालीस रो और एक सौ पैंतालीस कॉलम है। अच्छा, व्यास दे रखा है गोला का आयतन, इसको कमेंट में लिखिएगा सर जी आप लोग सोल्व करके। व्यास दे रखा है, आयतन नहीं निकल जाएगा गोला का, फोर बटा थ्री पाई आर स्क्वायर। अच्छा, सोलह बटे साइन सोलह डिग्री कॉस चौहत्तर डिग्री जोड़कर नब्बे मान एक आ गया, जोड़कर नब्बे मान एक आ गया, एक और एक कितना हो गया सर जी दो। पिता और पुत्र तीन अनुपात दो के अनुपात में छह वर्ष पहले और छह वर्ष बाद छह अनुपात कितना में, पांच के अनुपात में। इस तरीके के सवाल में पहले डिफरेंस चेक करेंगे कि डिफरेंस समान है कि नहीं। यदि डिफरेंस समान नहीं है तो नीचे के अंतर से ऊपर और ऊपर के अंतर से नीचे, डिफरेंस है समान, कहिएगा यस सर तीन अनुपात तीन। अच्छा, समान कंडीशन में जुटता है और अपोजिट में क्या होता है, घटता, सॉरी समान कंडीशन में घटेगा और अपोजिट में जुटेगा, दोनों प्लस रहेगा घट जाएगा, दोनों माइनस रहेगा घट जाएगा, एक प्लस एक माइनस जुट जाएगा, तो छः और छः बारह, तीन बराबर बारह, तो एक बराबर कितना वर्ष सर, चार वर्ष। पिता का आयु निकालना है कि इनका पिता का आयु क्या है, पिता का, तो पिता का आयु निकालेंगे तो एक बराबर जब चार है तो तीन बराबर कितना हो गया, बारह वर्ष के पिताजी थे कब, छह वर्ष पहले, तो अभी कितना वर्ष के हैं, अठारह वर्ष के हैं। इनके पिताजी अभी अठारह वर्ष के हैं। सवाल में ऐसा नहीं समझना कि वास्तव में सब सवाल में होते रहता। तो ए एक्स प्लस वन बटा एक्स बराबर सात, क्यूब का मतलब कि क्यूब करके तीन गुना घटा दीजिए। तो सात का क्यूब कितना हो गया सर जी, तीन सौ तैतालीस, सात का क्यूब तीन सौ तैतालीस, तीन सौ तैतालीस में इक्कीस को घटा दीजिए, तीन सौ तैतालीस में इक्कीस को घटा दिए तो तीन सौ कितना हो गया, बाईस, तीन सौ बाईस।
अगला नंबर सवाल ये दे रखा कि दो समानांतर रेखाएं हैं और इस समानांतर रेखा के एक ही ओर के आंतरिक कोणों का योग 180 डिग्री, अगर ये 35 है तो बचा कितना डिग्री कहिएगा 145 डिग्री। 145, x का मान 145 जोड़कर 190 लाना, हमें x का मान निकाल दिए 145 डिग्री। सम चतुर्भुज रोम्बस का डायगोनल दे रखा है कि छह सोलह है, छह है और आठ है पेरीमीटर। सम चतुर्भुज, पूरे चतुर्भुज के खानदान में दो ही एक ऐसी चतुर्भुज है जिनका विकर्ण समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, एक वर्ग और एक सम चतुर्भुज। कहिएगा यस सर, एक वर्ग और एक सम चतुर्भुज। छह दे रखा है तो तीन तीन में और आठ दे रखा है तो चार चार में, ये चार है तीन है तो ट्रिपलेट से कितना हो गया पांच, और सम चतुर्भुज के सभी भुजा बराबर होते हैं तब परिमाप हो गए हैं चार गुना भुजा, चार गुना पांच बीस सेंटीमीटर इसका परिमाप हो गया बीस सेंटीमीटर। ये टेन थीटा प्लस वन बटे टेन थीटा है, तो ये आप कहिएगा कि सर जी हो गया tan square theta plus one और बटे का कितना हो गया टेन थीटा, तो tan square theta plus one का मान कुछ हो सकता है क्या, कहिएगा यस सर। अच्छा आप लिखते हैं कि सेक स्क्वायर थीटा माइनस का टेन स्क्वायर थीटा बराबर वन, तो सेक स्क्वायर थीटा बराबर वन प्लस क्या होता है टेन स्क्वायर थीटा, तो one plus tan square theta के स्थान पर सेक स्क्वायर थीटा और बटे क्या हो गया sir ji tan theta, tan theta. इसे छोटा कर दीजिए, सेक स्क्वायर थीटा रहने दीजिए और टेन को जैसा ही हम चेंज करेंगे तो ऊपर हो जाएगा आपको कॉस, कॉस या रहने जैसा देता है वैसा ही रहने दीजिए। ऐसा ही ऑप्शन इसको होगा कि सेक स्क्वायर थीटा और इंटू का cot theta, sec square theta into cot theta, जैसा ऑप्शन रहेगा वैसा कर देंगे। और चेंज करने के लिए कहेगा तो और चेंज करेंगे। अच्छा कॉट थीटा इंटू में क्यों हो गया, क्योंकि टेन थीटा बटा में है, वो वन बटा टेन कॉट हो जाता है, वो वन बटा टेन क्या हो जाता है सर कॉट। इसका आंसर करिए, ये भी है नजदीक वाले नजदीक के साथ, दूर वाले दूर के साथ गुना, तो कहिएगा बी स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस गुना चौंसठ हो गया, तब बी बराबर हो गया बारह, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल चौंसठ का वर्गमूल आठ, बारह अंठे कितना हो गया सर छियानवे। आपको एसपी निकालना है, दो डिस्काउंट दिया हुआ है, एमपी है बारह सौ, पहला डिस्काउंट पाँच प्रतिशत का मतलब कितना दे दिया पंचानवे, दूसरा डिस्काउंट दस का मतलब नब्बे दे दिया, दो जीरो से दो जीरो समाप्त, एक जीरो से एक जीरो, उन्नीस से कट गया, ये दो से कट गया और ये छः से कट गया, उन्नीस छंके या गुना कर दीजिए, नौ छंके चौवन और चौवन में उन्नीस से गुना करिए, उन्नीस सौ छिहत्तर का छः हासिल सात, उन्नीस पंचे पंचानवे और सात कितना हो गया सर एक सौ दो, दस सौ छब्बीस इसका एसपी आया। कैलकुलेशन एक बार देख लीजिएगा, दस सौ छब्बीस। आगे बढ़ जाए, एवरेज ऑफ फाइव स्टूडेंट, पांच स्टूडेंट का एवरेज पैंतीस है, एक शिक्षक जी शामिल हो गए तो एवरेज हो गया छत्तीस। उस शिक्षक का मान निकालना है कि शिक्षक है जो कितने वर्ष के हैं। तो एक है कि पहले पंद्रह था तो पैंतीस पंद्रह में पैंतीस से गुना करिए, एक शिक्षक आ गए तो सोलह सोलह में छत्तीस से गुना करके घटाइए। हम कहें कि यदि शिक्षक भी पैंतीस वर्ष के रहते हैं, शिक्षक भी पैंतीस वर्ष के रहते हैं, तब इनका एवरेज में कोई वृद्धि नहीं होता। आज वृद्धि हो गया एक का, क्यों? क्योंकि शिक्षक ज्यादा के थे तो शिक्षक ज्यादा। अच्छा, एक पर एक का एक वृद्धि होता है कितना पर, एक शिक्षक आ गए तो टोटल सोलह संख्या हो गया, कितना संख्या सोलह, तो एक पर वृद्धि एक टोटल एवरेजन वृद्धि एक, तो एक वृद्धि होता है एक पर सोलह पर कितना सोलह, तो पैंतीस और सोलह ऐड कर दीजिए तो टोटल कितना हो गया सर इकतालीस। इकतालीस हुआ कि इक्यावन हो गया, इक्यावन, इक्यावन, इक्यावन वर्ष। अच्छा, इक्यावन वर्ष के जब टीचर हैं, इसमें pk sir दूर दूर तक नहीं है, ये बात समझ में आया? दूर दूर तक नहीं। अच्छा, ये पैरेललोग्राम समांतर चतुर्भुज है और इनके दो किसी भी दो समांतर चतुर्भुज में किसी भी दो लगातार कोणों के समद्विभाजक से जो कोण निर्माण होता है वो 90 डिग्री का होता है। कितना डिग्री का होता है भैया? 90 डिग्री का। क्यों? क्योंकि दो लगातार कोण का योग होता है 180 डिग्री। 180 डिग्री दो लगातार कोण का योग। अगर हम इसे 120 मानेंगे तो 60 60, तो ये 60 हो गया तो 30 30, तो ये बचा कितना 90। तो किसी भी समांतर चतुर्भुज के दो लगातार कोण के समद्विभाजित से निर्मित कोण हमेशा 90 डिग्री समकोण राइट एंगल ट्रायंगल होता है, राइट एंगल होता है। कैसा होता है? राइट एंगल। अच्छा, इसका मान नहीं निकल जाएगा सर, जोड़ घटा करके गुना भाग करके मान कहिएगा यस सर 0.6 इसमें हम कॉमन ले लिए तो 1.05 में 0.90 घटा देंगे और 0.4 से क्या कर देंगे सर जी, विभाजित कर देंगे। तो ये हो गया 0.66, ये हो गया कितना 105 पैसा। 105 पैसा में 90 पैसा चला गया तो बचा कितना पैसा सर जी, 15 पैसा, पंद्रह पैसा, जीरो दशमलव वन फाइव और बटा में आ गया zero point four, zero point four. Point हटा दिए जीरो, यहां से यहां पॉइंट हटा दीजिए दोनों का, पॉइंट से पॉइंट समाप्त हो गया, एक अटिया तीन से एक अटिया दो से ये हो गया डेढ़, डेढ़। तो गुना कर देंगे पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस का मतलब zero point two two five. Check कर लीजिएगा, फ्रैक्शन में देगा तो फ्रैक्शन में और पॉइंट में देगा तो पॉइंट में। अच्छा, इस रूट से इक्वेशन निकालना है तो नहीं निकल जाएगा इक्वेशन, एक्स स्क्वायर माइनस का alpha plus beta into x plus alpha into beta बराबर जीरो। तो एक्स स्क्वायर एक बार मूल को जोड़ेंगे तो root three plus root three cut जाएगा, दो और दो कितना हो गया, कहिएगा कि दो और दो हो गया सर जी चार, दो और दो चार, जोड़ दिए अल्फा प्लस बीटा चार एक्स, और एक बार गुना कर दिए तो A square minus B square कहिएगा एक बराबर जीरो। ये अल्फा था बीटा था, तो एक बार दोनों को जोड़ दिए चार आया, एक बार दोनों को गुना कर दिए एक आ गया। यही तो आपको इक्वेशन है सर। अच्छा, एक दे रखा है कि एक व्यक्ति चौबीस हजार रुपया पूंजी लगाता है, छत्तीस हजार पूंजी लगाता है, कुल लाभ तिरसठ सौ पचास में बी का हिस्सा निकालना है। तो सबसे पहले आप रेशियो निकालिएगा बारह से दो बार में, बारह से तीन बार में, और समय का चर्चा नहीं दिया है तो जो पूंजी का अनुपात होता है वही समय का अनुपात होता है, सॉरी जो पूंजी का अनुपात होता है वही लाभ का अनुपात। कब? जब कोई समय का चर्चा नहीं हो तब। इसका मतलब सभी व्यक्ति समान समय के लिए लगाया और सभी व्यक्ति समान समय के लिए पूंजी लगाता है, तब इनका प्रॉफिट और कैपिटल का रेशियो इन्वेस्टमेंट का इक्वल होता है। हमको बी का मान निकालना है तो कहिएगा बी तीन रुपया लिया पांच पर सर, टोटल तिरसठ सौ पचास में पाँच से भाग कर दीजिए तब बारह पंचे साठ, बारह सौ सत्तर में तीन से गुना कर दीजिए जीरो, सात या इक्कीस हासिल दो छत्तीस और दो कितना अड़तीस सौ दस। चेक कर लीजिएगा एक बार कैलकुलेशन, इसका आंसर करिए। करा कुल मजदूरी है पंद्रह हजार रुपया, ए करता है पंद्रह दिन में, बी अठारह दिन में और सी करता है छह दिनों में। सी कितने दिनों में करता है? कहिएगा सी करता है छह दिनों में। एलसीएम लिए पंद्रह अठारह और छह, पंद्रह अठारह और छह का जैसा ही एलसीएम हम लिए तो कहिएगा पंद्रह से भी कटे, अठारह से भी कटे, छह से भी कटे, एलसीएम आ गया नब्बे सर। तो इनका क्षमता आ गया पंद्रह से छह बार में, पंद्रह छंके नब्बे छः, अठारह से पाँच बार में कट गया, छः से पंद्रह बार में कट गया, छः से पंद्रह बार में। इफिशियंसी दो तरीके से बढ़ता है, एक काम के अनुसार, एक इफिशियंसी के अनुसार। यदि सभी व्यक्ति एक साथ काम समाप्त करता है तो मजदूरी क्षमता के अनुसार, और अलग अलग समय के लिए कार्य करता है तो मजदूरी काम के अनुसार देंगे। ए का अकेला क्षमता छः है, बी का अकेला क्षमता पाँच है, तो कहिएगा छः और पाँच टोटल पंद्रह है, तो छः पाँच ग्यारह टोटल पंद्रह है, तो सी का चार। टोटल क्षमता के अनुसार बांटेंगे, छः पाँच ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह बराबर पंद्रह हजार रुपया, तो कहिएगा एक बराबर एक हजार रुपया आ गया सर, तो चार बराबर चार हजार रुपया, चार हजार रुपया सी का रुपया होगा। सी का हिस्सा निकालना है इसमें, किसका हिस्सा निकालना है? सी का। सी का ये कह रहा है कि ए और बी, ए और बी एक चलता है तीस से, एक चलता है चालीस से, जब ही दोनों कहीं न कहीं जाकर के मिलेगा तो मिलने के बाद ए है बी है जो ए से कितना किलोमीटर ज़्यादा दूरी तय कर लिया, अस्सी किलोमीटर ज़्यादा दूरी तय कर लिया। तो आपको पता है कि यदि समान समय के लिए दोनों एक ही साथ दौड़ना प्रारंभ किया और दोनों एक साथ मिला तो एक ही समय रुका, मतलब टाइम इक्वल हो गया। अगर टाइम आपको बराबर हुआ तो जो आपको वेलोसिटी का रेशियो है, वेलोसिटी तीस अनुपात चालीस, मतलब वेलोसिटी का रेशियो तीन अनुपात चार है, तो डिस्टेंस का भी रेशियो तीन अनुपात चार ही होगा। अनुपात में अंतर एक, एक बराबर अस्सी किलोमीटर। टोटल डिस्टेंस निकालना है तो अनुपात सात, सात बराबर आठ संते छप्पन, पाँच सौ साठ किलोमीटर, पाँच सौ साठ किलोमीटर टोटल डिस्टेंस है, फाइव हंड्रेड सिक्सटी। फोर्टी थ्री पर आ जाइए, कह रहा है कि बेलन का आयतन निकालना है, रेडियस दे रखा है और हाइट दे रखा है, तो नहीं निकल जाएगा। बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर पाँच गुना पाँच और हाइट कितना है सात, सात से सात कट गया, अब ये हो गया बाईस गुना पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, पच्चीस दूना पचास और पाँच पचपन, पाँच सौ पचास सेंटीमीटर क्यूब। तो जितना सवाल हम लोग के था सर जी तीस तीस तारीख वाले जो तीनों शिफ्ट में आया था वो सब डिस्कशन कराएं और अंदाज़ा लग ही रहा होगा कि किस तरीके से सवाल आ रहा है। और जो मैक्सिमम आ रहे हैं मिलने के लिए या जो आपको मैसेज कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि सर जी तेईस से पच्चीस, तेईस चौबीस पच्चीस सब मैथ बना करके आ रहे हैं। तो आशा करते हैं कि आप लोग भी पच्चीस में पच्चीस मार करके आइएगा और जिनका एग्जाम है कल वो सभी लोगों का best of luck. Thank you so much, bye bye, take care sir.